जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. Russia ने अमेरिका तक वार करने वाली न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल ब्रूवेस्निक का सक्सेसफुली परीक्षण कर लिया है। तो इस मिसाइल की स्पेसिफिकेशंस क्या है और अमेरिका और Russia के बीच में nuclear war कैसे चल रही है, इसको हम आज के सेशन में कवर करेंगे। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि Russia और अमेरिका एक दूसरे के दुश्मन देश हैं और उनके द्वारा जो है न्यूक्लियर हथियारों का जखीरा बनाया गया है। जहां पर Russia विश्व में सबसे ज्यादा न्यूक्लियर हथियारों को रखने वाला देश है, वहीं पर अमेरिका दूसरे नंबर पे है। Russia के पास मोर देन 7000 आपके न्यूक्लियर मिसाइल्स हैं, वहीं पर अमेरिका के पास मोर देन 6500 हैं। Russia के प्रेसिडेंट अभी व्लादिमीर पुतिन ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा कि Russia के द्वारा ब्रूवेस्निक मिसाइल का सक्सेसफुली टेस्टिंग कर ली गई है, जो कि न्यूक्लियर कैपेबल है और इसकी रेंज ऐसी है कि ये अमेरिका के किसी भी टारगेट तक आसानी से पहुंच सकती है। इस मिसाइल को स्टॉर्म पेट्रल का नाम दिया गया है और इस प्रकार से ये घातक मिसाइल को रशियन साइंटिस्ट के द्वारा डेवलप कर लिया गया है। नाटो के द्वारा इस मिसाइल को स्काई फॉल का नाम दिया जाता है और President Vladimir Putin ने इस मिसाइल को सबसे पहले 2018 में मेंशन किया था और काफी चरणों में इसको आपका बनाया गया है और अभी हाल ही में इसकी टेस्ट फायरिंग सक्सेसफुली कंडक्ट करवा ली गई है। ये ground launch low flying cruise missile है जो कि कैपेबल है न्यूक्लियर वॉरहेड को ले जाने में और इसमें आपका जो न्यूक्लियर प्रपल्शन सिस्टम लगा हुआ है वो एक्सटेंडेड पीरियड के साथ आपका वास्ट डिस्टेंस को कवर कर सकता है, तो लंबी दूरी की मारक क्षमता रखता है, साथ ही साथ न्यूक्लियर से लैस है। व्लादिमीर पुतिन ने अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यह भी कहा कि the existence of the Russia, Russian state was not under threat and no person of sound mind and clear memory would contemplate a nuclear strike against it. यानी कि एक प्रकार से खुली चेतावनी है कि अगर कोई ऐसा सोचता है कि वो Russia के विरुद्ध न्यूक्लियर हथियार का इस्तेमाल करेगा तो उसको बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि जो उसके परिणाम रहेंगे वो काफी घातक रहेंगे। वहीं पर इन्होंने कहा है कि Russia 1996 के comprehensive nuclear test ban treaty, जिसको हम CTBT के नाम से जानते हैं, उसको रेक्टिफाइड नहीं करेगा। ऐसा Russia इसलिए नहीं करेगा क्योंकि Russia तो सिग्नेटरी है ही है, अमेरिका भी सिग्नेटरी है, लेकिन अमेरिका ने रेक्टिफाइड नहीं किया तो Russia भी नहीं करेगा। यानी कि दोनों देश एक दूसरे से जो है आंख में आंख मिलाकर आपका चल रहे हैं और एक दूसरे को जो खरी खोटी भी सुनाते रहते हैं। Russia यूक्रेन वॉर भी चल रहा है, जहां पर यूक्रेन की मदद अमेरिका कर रहा है और यूक्रेन ने अभी अनाउंस कर दिया है कि वो अपने डिफेंस बजट को और भी बढ़ाएगा। Russia प्रेसिडेंट के द्वारा जो है इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये भी कहा गया है कि कनाडा के प्रेसिडेंट के जो प्राइम मिनिस्टर जस्टिन ट्रूडो हैं, ही इज एन इडियट, और भारत की खुलकर उनके द्वारा तारीफ की गई है। स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस इस मिसाइल की देखें तो इसकी आपकी जो रेंज है वो 20,000 किलोमीटर तक जा सकती है और अमेरिका के वेरियस लोकेशंस जो कि उनकी मिलिट्री लोकेशंस हैं वहां तक ये टारगेट करने में सक्षम है। और ये मिसाइल आपकी लो एल्टीट्यूड 50 टू 100 मीटर्स तक आपकी ट्रैवल करने में सक्षम है। अब इससे होगा क्या, जब आप 100 मीटर की ऊंचाई पर उड़ाओगे तो कोई भी रडार इसको ट्रैक नहीं कर पाएगा और इतनी तेज स्पीड से ये जाएगा कि दुश्मन के किसी भी इलाके में ये वार करने में सक्षम है। इसका डेवलपमेंट एक चैलेंजिंग इंडीवर था जिसको रशियन न्यूक्लियर साइंटिस्ट के द्वारा आपका पूरा कर लिया गया है और इस प्रकार से अभी 2023 में इसकी सक्सेसफुली टेस्टिंग भी कर ली गई है। तो ये थी आपकी ब्रुवेंसिक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल जिसको Russia ने बनाया और Russia ने कहा है कि ये सभी टारगेट तक आसानी से पहुंचने में सक्षम है। आप सभी defence aspirant SSB crack exam के इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स और रिटन कोर्सेज में एनरोल होकर अपनी तैयारी बेहतर करें। वॉर रिटर्न कोड का यूज कर लें जिससे कि आपको 10% का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज में मिलता जाएगा। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और ssb interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।